एक टीम ने एशिया कप 2023 सुपर फोर के लिए क्वालिफाई कर लिया है नमस्कार दोस्तों एशिया कप 2023 नमबर 4 मैच बांगलादेश बनाम अफगानिस्तान के बीच था बांगलादेश ने टॉस जीत कर बल्लेबाजी का फैसला किया बल्लेबाजी करने उत्री बांगलादेश ने खेल की शांदार शुरुआत की मेहदी हसन मिराज और नाजिमुल शांतो दोनों ने शतक बनाए नतीजतन बांगलादेश ने 50 ओवर में 334 रन बनाए और अफगानिस्तान को 335 रन का लक्ष दिया अफगानिस्तान के लिए मुजीब ने एक विकेट लिया 35 रनों के बड़े लक्षे का पीछा करने उत्री अफगानिस्तान की बल्लेबाजी करम विफल रही नतीजा ये हुआ कि 245 रन पर आल आउट हो गई अफगानिस्तान के लिए केबल जादरान ने 75 रन बनाए बांगलादेश के लिए तसकीन एहमद ने 4 और शोर फुल असलाम ने 3 विकेट लिए बांगलादेश ने यह मैच 89 रनों से जीत लिया इस मैच को जीत कर बांगलादेश को प्वाइंट टेबल में काफी फायदा हुआ है अब बात करते हैं एशिया का प्वाइंट टेबल की ग्रुप A में पाकिस्तान 2 में से 1 मैच जीत कर सुपर 4 के लिए क्वालिफाई करके पहले स्थान पर है भारत 1 मैच रद होने के बाद दूसरे स्थान पर है और नेपाल 1 में से 1 मैच हार कर तीसरे स्थान पर है वहीं ग्रुप B में श्रीलंका 1 में से 1 मैच जीत कर नंबर 1 पर है और बांगलादेश 2 में से 1 मैच जीत कर दूसरे नंबर पर है अफगानिस्तान एक में से एक मैच हार कर तीसरे नंबर पर है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्रिकेट की ऐसी ही और खबरें पाने के लिए क्रिकेट फो हिंदी न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें